हेलो दोस्तों, नमस्कार सभी को, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी? तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel D study Guru ji में। तो अभी की वीडियो में आप सभी के लिए लेटेस्ट अपडेट है दोस्तों, आपकी जो 2019 में क्लर्क की भर्ती हुई थी तो इसको कल पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया है और अब आपका जो रिजल्ट है वो नई सिरे से जारी होगा। अगर आप जानना चाहते हैं दोस्तों तो आप वीडियो में बने रहें और वीडियो को लास्ट तक देखें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, हाईकोर्ट ने किया चार हज़ार आठ सौ अट्ठावन क्लर्क की भर्ती का परिणाम खारिज, आयोग को फटकार। कहा किसी आवेदक को अदालत आना पड़ा तो आयोग करेगा खर्च भुगतान। संशोधन कर नए सिरे से मेरिट तैयार करने का आदेश, भविष्य में सावधान रहने की भी हाईकोर्ट ने दी है नसीहत। यानी कि भाई HSSC ने बहुत बड़ी गलती की है। जो आपके तीन क्वेश्चन थे उनके जो ठीक उत्तर थे उनको माना है गलत, और जो गलत उत्तर थे उनको माना था ठीक। इस कारण से इस भर्ती पर हो गया था केस और अब यहाँ पर इसकी सुनवाई हो चुकी है और अब यहाँ पर रिजल्ट है वो नई सिरे से जारी होगा। तो क्या इसमें डीवी के लिए बुलाया जाएगा या फिर सीधी मेरिट लिस्ट लगेगी? तो आप वीडियो में बने रहें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चार हज़ार आठ सौ अट्ठावन क्लर्क भर्ती का परिणाम पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया है। साथ ही परिणाम जारी करते समय भर्ती लापरवाही पर हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग HSSC को फटकार लगाई है। परिणाम में संशोधन कर नए सिरे से मेरिट तैयार करने का आदेश दिया है। आयोग को भविष्य में सावधान रहने की नसीहत देते हुए स्पष्ट किया है कि भर्ती से जुड़ा लापरवाही का मामला दोबारा आया तो पूरा खर्च आयोग को उठाना होगा। करनाल निवासी अनिल कुमार व अन्य ने लिपिक के चार हज़ार आठ सौ अट्ठावन पदों की भर्ती का परिणाम को चुनौती दी थी। हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की थी। परिणाम जारी करते हुए आयोग ने बड़े स्तर पर गलती की, इसी कारण कई योग्य आवेदकों का चयन नहीं हो सका। पेपर के दो सेट थे, नकल रोकने के लिए उत्तर के क्रम में बदलाव किया गया था। सेट सी में प्रश्न संख्या आपका तीन, सैंतालीस व छियासठ वही प्रश्न थे जो सेट ए में चौबीस, बासठ व नौ थे। याची ने बताया कि प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प ए, बी, सी, डी के रूप में थे। नकल रोकने के लिए इन दोनों सेटों में उत्तर के विकल्प क्रम को बदला बदल दिया गया था। यानी कि सेट सी में यदि प्रश्न का उत्तर सी था तो सेट ए में उसे डी कर दिया गया। आयोग ने परिणाम जारी किया तो दोनों के विकल्प सी को सही बताते हुए अंक दिए। याची ने बताया कि इन अंकों के चलते कई आवेदक भर्ती प्रक्रिया से बाहर हो गए। हाईकोर्ट ने सभी पक्षों को सुनने के बाद HSSC की लापरवाही पर फटकार लगाई, कहा कि इतनी अहम भर्ती को इतने लापरवाह तरीके से लिया गया जो कि सही नहीं है। हाईकोर्ट ने परिणाम को खारिज करते हुए HSSC को परिणाम में संशोधन कर सही प्रकार से मेरिट तैयार करने का आदेश दिया है। हाईकोर्ट ने यह भी कहा है कि चाहते थे कि आयोग पर भारी जुर्माना लगाया जाए, लेकिन फ़िलहाल ऐसा नहीं कर रहे हैं। तो ये था भाई आपका मामला जो क्लर्क भर्ती का जो आपकी 2019 में हुई थी, और अब इसका जो नए सिरे से जो रिजल्ट जारी होगा वो आपका लगभग तीन महीने का HSSC को पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने टाइम दिया है कि तीन महीने के अंदर अंदर आपको यहाँ पर इसमें बदलाव करके जो अभी नए सिरे से जो रिज़ल्ट आपको जारी करना है। तो इसमें आपके तीन क्वेश्चन भाई गलत थे, अब उनको ठीक किया जाएगा। और अब क्या होगा, तो इसमें कुछ भाई जो साथी लग चुके हैं वो बाहर हो सकते हैं, कुछ डीवी वाले, कुछ अन्य नए साथी इसमें शामिल हो जाएंगे और कुछ भाई जो वेटिंग लिस्ट में थे वो भी शामिल हो जाएंगे। तो अब भाई देखते हैं यहाँ पे किस साथी का यहाँ पर फाइनल में होता है, नए सिरे से जो रिजल्ट जारी होता है, ठीक है। तो अभी की वीडियो में भाई ये लेटेस्ट अपडेट थी आपकी क्लर्क भर्ती को लेकर, जो आपका कोर्ट केस था तो इसका फैसला आ चुका है और अब रिजल्ट है वो नई सिरे से जारी होगा। तो आज की हमारी इस वीडियो में यही लेटेस्ट अपडेट थी आप सभी के लिए। और अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you. आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत।